नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड विधानसभा में छियालीस सौ चौरासी करोड़ का अनुपूरक बजट पेश। झारखंड विधानसभा में मानसून सत्र के दूसरे दिन शोरगुल के बीच वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने छियालीस सौ चौरासी करोड़ का अनुपूरक बजट पेश किया। इससे पहले विधानसभा के मानसून सत्र के दूसरे दिन की सत्रह मिनट तक सदन चलने के बाद कार्यवाही बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक स्थगित कर दी गई। वहीं बारह बजकर इक्यावन मिनट पर दोबारा शुरू हुई और फिर से शोरगुल के कारण कार्यवाही दो बजे तक स्थगित कर दिया गया। वहीं दो बजे के बाद कार्यवाही शुरू होने के बाद विपक्ष नियोजन नीति रद्द करने की मांग कर रहा है। बता दें, सदन में विपक्षी नेता नारे लगा रहे हैं। भाजपा विधायकों ने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार निर्णय लेकर पलटी है। झारखंड में असंगठित मजदूरों के लिए कल्याण कोष होगा गठित। झारखंड में पहली बार असंगठित मजदूरों के लिए कल्याण कोष का गठन होगा। इस कोष से असंगठित मजदूर के कल्याण के लिए कई योजनाएं चलाई जाएगी। इसका लाभ राज्य के निबंधित असंगठित मजदूरों को मिलेगा। बता दें, राज्य सरकार ने इसके लिए सामाजिक सुरक्षा नियमावली लागू करने का निर्णय लिया है। इससे संबंधित प्रक्रियाएं पूरी की जा रही है। प्रस्तावित नियमावली के तहत गठित होने वाले झारखंड असंगठित कल्याण कोष के लिए राज्य सरकार वन टाइम ग्रांट देगी। मैट्रिक की विशेष परीक्षा आज। झारखंड में मैट्रिक की विशेष परीक्षा 7 सितंबर से शुरू होगी। बता दें, परीक्षा को लेकर राज्य भर में लगभग 524 केंद्र बनाए गए हैं। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से परीक्षा की तैयारी, परीक्षा से संबंधित सामग्री सभी जिले को भेज दी गई है। परीक्षा ओएमआर सीट पर दो पाली में होगी। वहीं इंटर की विशेष परीक्षा 9 से 11 सितंबर तक होगी। बता दें, इंटर की प्रायोगिक परीक्षा शुरू है। परीक्षा 7 सितंबर तक चलेगी। झारखंड में खेतिहर मजदूर किसानों को आसानी से मिल सकेगा लोन। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक खेतिहर मजदूरों और छोटे किसानों की मदद के लिए ज्वाइंट लायबिलिटी ग्रुप का दायरा अब बढ़ाने जा रही है। इससे उन्हें अब आसानी से बैंकों से छोटे कर्ज मिल सकेंगे। इसके तहत सरकारी बैंकों के साथ ही निजी और एनबीएफसी को भी शामिल करने को लेकर इसके साथ एग्रीमेंट किया जाएगा। झारखंड के कस्तूरबा विद्यालयों में चार सौ उनासी शिक्षिकाओं की नियुक्ति। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने राज्य के 203 कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों में पूर्णकालिक शिक्षिका, लेखापाल, सह कंप्यूटर ऑपरेटर, महिला रसोइया तथा महिला चौकीदार के रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें, कुल चार सौ उनासी पदों पर निबंधन पर नियुक्ति होगी। इसके लिए राज्य स्तर पर विज्ञापन जारी किया गया है। हालांकि अभ्यर्थी संबंधित जिला में ही आवेदन जमा कर सकेंगे। ये आवेदन जिला शिक्षा पदाधिकारी के नाम जिले के समग्र शिक्षा अभियान के कार्यालय में 27 सितंबर तक जमा होंगे।
रांची, धनबाद, देवघर, गिरिडीह, हजारीबाग सहित आठ नगर निकायों में दिया जाएगा पानी का कनेक्शन। झारखंड के शहरी क्षेत्र में रहने वाले नागरिकों को पेयजल की सुविधा सुनिश्चित कराने के उद्देश्य से नगर विकास विभाग ने विशेष अभियान चलाने का निर्णय लिया है। बता दें, राज्य के आठ निकायों में अगले ढाई महीने में पचास हज़ार से अधिक नए कनेक्शन लगेंगे और सभी नए कनेक्शन मीटर युक्त होंगे। शहरी क्षेत्रों के हर घर में टैंप के माध्यम से पानी पहुँचाने के उद्देश्य से पूरी योजना तैयार की गई है। सीएम हेमंत ने पीएम मोदी को लिखा पत्र, 312 करोड़ की राशि विमुक्त करने का आग्रह। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा कुपोषण के खिलाफ लड़ाई के लिए 2020-21 में झारखंड को आवंटित 312 करोड़ रुपए की राशि विमुक्त करने का आग्रह किया है। मुख्यमंत्री ने इस संदर्भ में गत 6 सितंबर को प्रधानमंत्री को पत्र लिखा है। बता दें, प्रेषित पत्र में सीएम ने कहा है कि कुपोषण की गंभीर समस्या को देखते हुए पूरक पोषाहार कार्यक्रम के तहत देश के विभिन्न राज्यों के लिए सामान्य आवंटन के अतिरिक्त सतहत्तर सौ पैंतीस करोड़ रुपए अतिरिक्त आवंटन देने की अनुशंसा की गई है। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक होगी छमाही और वार्षिक परीक्षा। झारखंड के सरकारी स्कूलों में शैक्षणिक सत्र 2020-21 में कक्षा नौवीं से बारहवीं तक दो सावधिक परीक्षाएँ होंगी। पहली सावधिक परीक्षा नवंबर दिसंबर माह में होगी, जबकि दूसरी मार्च अप्रैल में। बता दें, दोनों परीक्षाएँ झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा ली जाएगी। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के निदेशक किरण कुमार पासी ने सोमवार को दोनों परीक्षाओं को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश जारी किया। झारखंड विधानसभा में प्रार्थना स्थल की मांग पर सीएम हेमंत। झारखंड विधानसभा में नमाज के लिए कमरा आवंटित करने के बाद भाजपा के विरोध प्रदर्शन और पूजा स्थल की मांग पर मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं है। मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि जैसे बारहवीं पास होने के बाद छात्रों के पास कोई विषय नहीं होता है, उसी प्रकार भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं है। विपक्ष का यह पूर्व नियोजित प्लान था। ऐसे ही मानसिकता की वजह से राज्य के विकास में जो गति मिलनी चाहिए वह नहीं मिल पा रही है। बता दें, मुख्यमंत्री प्रश्नकाल था, लेकिन दुर्भाग्य से ऐसी मानसिकता की वजह से राज्य के विकास को अपेक्षित गति नहीं मिल पा रही। झारखंड में 18 नए केस मिले हैं, जो रांची से आठ, पूर्वी सिंहभूम से तीन, पश्चिमी सिंहभूम से छः, साहिबगंज से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 126 है। भारत में तीस हज़ार एक सौ चौंसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख पचासी हज़ार नौ सौ चौंतीस है।
झारखंड के मंदिरों को खोलने की मांग, कृषि मंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren से झारखंड विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में राज्य के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री बादल पत्रलेख ने मुलाकात की। मंत्री श्री बादल ने मुख्यमंत्री को निवेदन पत्र देकर देवघर के बाबा बैद्यनाथ मंदिर, दुमका के बासुकीनाथ मंदिर, रामगढ़ के रजरप्पा, चतरा के इटखोरी, रांची के पहाड़ी मंदिर सहित राज्य भर के दर्जनों बंद मंदिरों को पूजा अर्चना के लिए खुलवाने का अनुरोध किया। अनंत ओझा ने बाढ़ पीड़ितों और नियोजन नीति को लेकर की मांग। झारखंड के राजमहल से बीजेपी विधायक अनंत ओझा ने सोमवार को विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान झारखंड विधानसभा के बाहर धरना देकर साहिबगंज में बाढ़ पीड़ितों की राहत सामग्री में भेदभाव करते हुए की गई गड़बड़ी के दोषी कर्मचारी पर विधि सम्मत कार्रवाई की मांग की। सदन में शून्यकाल के दौरान उन्होंने जर्जर मुख्य मार्गों का मामला उठाया। उन्होंने कहा कि झारखंड सरकार अपने चुनावी घोषणा पत्र के विपरीत नई नियोजन नीति लाई है, जिससे प्रदेश के युवा अपने आप को छला हुआ महसूस कर रहे हैं। पलामू प्रमंडल के बिजली सब स्टेशन का उद्घाटन। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि राज्य का पलामू प्रमंडल वर्षों से बिजली और पानी की कमी झेलता आया है। सरकार इन समस्याओं को दूर करने को लेकर प्रयासरत है। बिजली के साथ साथ सिंचाई को लेकर आ रही परेशानी दूर होगी। बता दें, पलामू प्रमंडल के गढ़वा व पलामू जिले के बिजली सब स्टेशनों के ऑनलाइन उद्घाटन व शिलान्यास कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। झारखंड विधानसभा में गूंजा जय श्री राम। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के दूसरे दिन सोमवार को बीजेपी विधायकों ने सत्र शुरू होने से पहले ही ढोलक व झाल लेकर कीर्तन करना शुरू कर दिया। वे विधानसभा में नमाज के लिए कमरा आवंटित रद्द करने की मांग कर रहे थे। बता दें, सदन कार्यवाही शुरू होने के बाद भी वे हंगामा करने लगे और जय श्री राम, हर हर महादेव का जयघोष किया। स्पीकर के मना करने के बाद भी वे नहीं माने। इधर वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने भी विधानसभा के बाहर हनुमान चालीसा पढ़ा। सीएम हेमंत के नाम स्मरण पत्र लेकर आज से रांची पहुंचेगा आजसू। आजसू के कार्यकर्ता 6 से 8 सितंबर तक मुख्यमंत्री के नाम लोगों के हस्ताक्षर युक्त स्मरण पत्र लेकर रांची पहुंचेंगे। पार्टी स्मरण पत्र के माध्यम से पिछड़ों को 27 प्रतिशत आरक्षण देने की मांग सरकार से करेगी। बता दें, पार्टी प्रवक्ता डॉक्टर देवशरण भगत ने बताया कि पार्टी कार्यकर्ता मोराबादी में जुटेगी और वहां से मुख्यमंत्री सचिवालय तक मार्च करेगी। ट्रॉफी टी शर्ट बांटने में गड़बड़ी मामला। विधानसभा में 2016 में झारखंड राज्य स्थापना दिवस के उपलक्ष्य पर ट्रॉफी, टी शर्ट तथा सुनिधि चौहान के कार्यक्रम के गड़बड़ी के मामले में raghubar Das सरकार को क्लीन चिट दिए जाने पर विधायक सरयू राय ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि उनके पास पुख्ता सबूत है। सबूत देने के बाद भी कार्रवाई नहीं होने पर मैं कोर्ट में इंटरवेनर बन जाऊंगा। रविवार को जमशेदपुर के बिट्टूपुर स्थित आवास पर संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने कहा कि सोमवार को उनका सवाल सदन में आना है, उसके पहले विभाग का जवाब आ गया है। रांची के सुकुरहुट्टू में 113 करोड़ से बनेगा ट्रांसपोर्ट नगर, मुख्यमंत्री। राजधानी के सुकुरहुट्टू क्षेत्र में ट्रांसपोर्ट नगर के निर्माण का रास्ता साफ हो गया है। बता दें, योजना को मुख्यमंत्री की स्वीकृति मिल गई है। योजना की लागत 113 करोड़ रुपए आंकी गई है। अब इसे कैबिनेट के समक्ष पेश किया जाएगा। बता दें, पूर्व में सुकुरहुट्टू में ही ट्रांसपोर्ट नगर बनाने की योजना बनाई गई थी, लेकिन बाद में बदलवा दिया गया था। झारखंड के कोल माइंस इलाकों में बढ़ रही फेफड़ों की समस्या। झारखंड के कोल माइंस और आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों के फेफड़े प्रदूषण और धूल कण के कारण पहले से ही कमजोर थे, लेकिन कोरोना के बाद अब उनके फेफड़ों के प्रभावित होने की रफ्तार तेज हो गई है। हालांकि परेशानी भी अब COPD, asthma, occupational lung disease, सांस व दम फूलने जैसी गंभीर समस्या बनकर उभर रही है। बता दें, राजधानी के छाती रोग विशेषज्ञों से मिले आंकड़ों के अनुसार राज्य में धनबाद, बोकारो, हजारीबाग, रामगढ़ के लोग फेफड़ा की समस्या को लेकर ज़्यादा आ रहे हैं। raghubar Das का सरकार को अल्टीमेटम। झारखंड विधानसभा में नमाज अदा करने के लिए कमरा आवंटन के मुद्दे पर पूर्व सीएम raghubar Das ने विधानसभा स्पीकर रविंद्रनाथ महतो को पत्र लिखा है। उन्होंने विधानसभा स्पीकर से इसे संविधान विरोधी निर्णय बताते हुए 48 घंटे के भीतर वापस लेने की मांग की है। उन्होंने यह भी कहा कि अगर 48 घंटे के भीतर इस निर्णय को निरस्त नहीं किया गया तो विधानसभा के मुख्य द्वार पर धरने पर बैठेंगे। बता दें, पूर्व सीएम raghubar Das ने बताया कि उन्होंने लोकतंत्र के मंदिर विधानसभा में नमाज के लिए अलग कमरा आवंटित करने के निर्णय वापस लेने की मांग करते हुए स्पीकर को पत्र लिखा है। niji school fees mamla। निजी स्कूलों के फीस के मामले में अब Jharkhand High court के खंडपीठ में सुनवाई होगी। दरअसल स्कूल फीस को लेकर खंडपीठ में भी सुनवाई चल रही है। इसके बाद जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने Jharkhand unaided private school association की याचिका को भी उसी खंडपीठ में सुनवाई के लिए भेज दिया है। बता दें, एसोसिएशन की ओर से राज्य सरकार के उस आदेश को चुनौती दी गई है जिसमें कोरोना काल में सिर्फ ट्यूशन फीस लेने का आदेश दिया गया है। वादी का कहना है कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अब आदेश पारित कर दिया है, ऐसे में अदालत को इस मामले को निष्पादित कर देना चाहिए।
कर्मचारी महासंघ 15 सितंबर को मनाएगा मांग दिवस। झारखंड राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ की ओर से 15 सितंबर को राज्य स्तरीय मांग दिवस मनाए जाने की घोषणा की गई है। महासंघ के प्रदेश महामंत्री अशोक कुमार सिंह नयन ने कहा कि सरकार कर्मचारियों की मांग को लेकर गंभीर नहीं है। इसे लेकर 15 सितंबर को सभी जिला मुख्यालयों में मांग दिवस मनाए जाने का फैसला लिया गया है। झारखंड में 20 माह में उनतीस सौ इकसठ हत्याएं, सत्ताईस सौ पच्चीस दुष्कर्म। झारखंड में 20 माह में कुल उनतीस सौ इकसठ हत्याएं हुई है। वहीं दुष्कर्म की सत्ताईस सौ पच्चीस घटनाएं दर्ज की गई है। बता दें, राज्य सरकार के गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने विधायक बिरंची नारायण के सवालों के जवाब में आपराधिक वारदात के पहलुओं पर जानकारी दी है। राज्य सरकार ने स्पष्ट किया है कि हत्या के अधिकांश मामले पुलिस अनुसंधानरत है। साथ ही किसी भी मामले में उच्च स्तरीय जांच की आवश्यकता के विचार नहीं होने की जानकारी भी दी गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.